हेलो फ्रेंड्स, मैं कुक विथ मीना। आज मैं बनाने जा रही हूँ एकदम अलग नए तरीके से भंडारे वाली चना। जिस तरीके से आप भंडारे का चना खाते हो, बल्कि उससे भी टेस्टी आपको ये चना लगेगा अगर आप मेरे तरीके से इस चने को बना के तैयार करेंगे। इसे मैंने एकदम यूनिक तरीके से बनाकर तैयार किया है फ्रेंड्स। अगर मेरी वीडियो ज़रा सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और अगर नए हो मेरे चैनल को देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। तो चलते हैं फ्रेंड्स इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक कप चने को रात भर के लिए पानी डाल के भिगोने के लिए रख दिया था। हमने यहाँ पे चने के साथ में नमक भी डाल दिया था और हमने यहाँ पे एक आलू ले लिया है। तो इसे हम एकदम नए तरीके से बना के तैयार करेंगे और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये इतना टेस्टी लगता है, भंडारे जैसा बन के आएगा आपका ये चना। हमने यहाँ पे एक कुकर ले लिया है फ्रेंड्स। हमने यहाँ पे आलू को पहले डाल दिया फ्रेंड्स और जो पानी सहित चना है उसे हमने डाल दिया है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने पानी बहुत ज़्यादा नहीं लिया है, बस हमने चने से थोड़ा सा ऊपर पानी लिया है क्योंकि इस पानी को हम बाद में भी यूज करेंगे। इसमें हम फ्रेंड्स नमक नहीं ऐड करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे पहले से ही नमक ऐड किया हुआ है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं। तो इसे हम बिल्कुल एकदम अलग तरीके से बना के तैयार करेंगे। और हमने यहाँ पे एक छोटा टुकड़ा कपड़ा ले लिया है। और फ्रेंड्स, ये जो तेज़पत्ता है इसे हम इसमें तोड़ के इस तरीके से रखेंगे। इसे मैं बिल्कुल एकदम अलग तरीके से बना के तैयार कर रहे हैं। हमने पहले तेज़पत्ता रख दिया है। हमने यहाँ पे एक छोटा टुकड़ा दालचीनी ले लिया है। मैंने यहाँ पे चने के हिसाब से सारे मसाला को ऐड कर रहे हैं। और दो फ्रेंड्स छोटी वाली हरी इलायची ले लिया है और चार फ्रेंड्स हमने यहाँ पे लौंग ले लिया है, एक बड़ी इलायची ले लिया है और हमने यहाँ पे एक छोटा चम्मच काली मिर्च ले लिया है। इन सब का हम एक पोटली बना के तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इस तरीके से इसे बांध लेना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे मसाले का एक पोटली बना लिया है। जब हम इसे उबालेंगे उस वक्त इसे डालने से फ्रेंड्स, यकीन मानिए ये चना का टेस्ट इतना ज़्यादा बढ़ जाता है और इतना टेस्टी लगता है, एकदम भंडारे जैसा बनके आपका ये तैयार होगा। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाएं। इस पोटली को फ्रेंड्स हम कुकर में डालेंगे।
तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इस पोटली को इस चने में रख दिया है। अब हम इसका ढक्कन लगा के इसमें हम फ्रेंड्स एक छोटा चम्मच घी ऐड करेंगे। अब हम कुकर का ढक्कन लगा के इसे पाँच से छः सीटी आने तक पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है। अब हम फ्रेंड्स चने के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले लिया है और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है और एक छोटा चम्मच गरम मसाला ले लिया है। एक से डेढ़ छोटा चम्मच हमने यहाँ पे अमचूर पाउडर ले लिया है और फ्रेंड्स हमने यहाँ पे एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी ले लिया है। इन सबको हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इसे फूलने के लिए साइड में रख देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे ये चने का मसाला बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। जब तक चना पकेगा तब तक ये मसाला फ्रेंड्स अच्छी तरह से फूल जाएँगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं चना अच्छी तरह से पक चुका है, पाँच से छः सीटी आ चुका है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी अच्छी तरह से ये पक चुका है। इसे हम एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और जो ये पोटली है इसे हम निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स, हमने जो ये पोटली डाला था इसकी वजह से इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही फ्रेंड्स इस पोटली को डालने से। इसे हम फ्रेंड्स एक कटोरी में निकाल के रख लेंगे। हमने जो फ्रेंड्स इसमें आलू डाला है उसे हम इस तरीके से मसल लेंगे। आलू को फ्रेंड्स हमने इसी में इस तरीके से मसल लिया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। अब हम फ्रेंड्स इस पोटली को खोल लेंगे और हमने यहाँ पे एक मिक्सर जार ले लिया है और इसमें जो खड़े मसाले जो रखे थे उसे हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। और फ्रेंड्स इसमें हम एक छोटा टुकड़ा अदरक ऐड करेंगे और इसी में फ्रेंड्स हम थोड़े से हरी धनिया पत्ती ऐड करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे और फ्रेंड्स इसे हम पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो हमने यहाँ पे मसाले को पीस के तैयार कर लिया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। अब हम चलते हैं फ्रेंड्स गैस की तरफ। तो फ्रेंड्स हमने गैस में कढ़ाई रख दिया है। गर कढ़ाई गर्म हो चुका है। अब हम फ्रेंड्स कढ़ाई में एक टेबलस्पून जितना घी ऐड करेंगे।
इसमें हम आधा छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरा को फ्रेंड थोड़ी सी भून जाने देंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे। जीरा और हींग भून चुका है फ्रेंड, और फ्लेम को हम मीडियम में लो में कर लेंगे। अब हम इसमें जो पीस के मसाला ऐड किए थे उसे ऐड कर लेंगे। इसे हम तेल में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। अब हम फ्रेंड जो मसाला बना के रखे हैं उसे ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पे ये मसाला बना के रख लिया था, ये अच्छी तरह से फूल चुकी है। अब हम इसे कढ़ाई में ऐड करेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के फ्रेंड्स इस मसाले को इसी में डाल देंगे। मसाला को डालते समय फ्रेंड्स लो मीडियम में कर लिया था, अब हम इसे मीडियम में कर लेंगे और मसालों को फ्रेंड्स दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे। इसमें हम फ्रेंड थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे। ये नमक डालने से बहुत ही टेस्टी लगता है, तो आप काला नमक ज़रूर ऐड कर लें और नमक को इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स मसाला यहाँ पे अच्छी तरह से भून चुकी है। अब हम जो चना बॉईल करके रखे थे उसे इसमें ऐड कर लेंगे। हमने चना को पानी सहित ही डाला है। फ्रेंड्स हमने जितना पानी चने को बॉईल करने के लिए डाला था उतना सारा पानी हम इस चने में डाल दिया है। मसालों में चने को अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे चने में। तो देख सकते हो फ्रेंड, जिस तरीके से भंडारा में चना बनता है ये बिल्कुल उसी टेस्ट में बनके तैयार होगा। फ्रेंड्स इसे ढक के दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। जितना इसमें पानी है सारा पानी को हम सुखा लेंगे। तो फ्रेंड्स दो से तीन मिनट हो चुका है, एक बार हम इसे और चेक कर लेते हैं। देख सकते हो फ्रेंड्स, इसे हमने दो से तीन मिनट पकाया है तो इसका पानी कितना ज़्यादा सूख गया है। तो फ्रेंड्स मुझे इसका और पानी सुखाना है, इसे हमें बिल्कुल सूखा लटपटा सा बना के तैयार करना है। अगर आपको इस तरीके से ग्रेवी वाला चना चाहिए तो आप यहीं पे फ्लेम को बंद कर सकते हैं, लेकिन इसे मैं फ्रेंड्स एकदम सूखा वाला चना बना के तैयार करूँगी। और फ्रेंड्स इसे हम दो से तीन मिनट तक और ढक के पका लेंगे। तो हम फ्रेंड्स अब चने को चेक कर लेते हैं। दो से तीन मिनट हो चुका है। तो देख सकते हो फ्रेंड, चने का पानी बिल्कुल सूख चुका है, एकदम लटपटा बनके तैयार हुआ है फ्रेंड्स। ये यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये चना खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब हम इसमें कुछ हरी मिर्च डाल देंगे और बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती डाल देंगे।
और फ्रेंड्स, फ्लेम को हम यहाँ पे बंद कर देंगे। और फ्रेंड्स, लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा घी डाल देंगे। घी डालने से फ्रेंड्स चने में शाइनिंग आ जाएगा। फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। घी को हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड देख सकते हैं चना एकदम बिल्कुल भंडारे जैसी बनके तैयार हुई है। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगेगी फ्रेंड। जिस तरीके से भंडारे वाला लगता है, जिस तरीके से फ्रेंड भंडारे का चना लगता है, उसी तरीके से ये भी खाने में लगेगा। देख सकते हो फ्रेंड्स, मसाला एक एक चने में कोट है। तो आप भी मेरे तरीके से बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, आप भी इस बार के अष्टमी नवमी में इस चने को बनाकर ज़रूर ट्राई करें, ये सभी को बहुत ही पसंद आएगा। आप सारे पुराने तरीके भूल जाएँगे और इसी तरीके से बनाना चाहेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आज की रेसिपी हमारी पसंद आई हो फ्रेंड्स तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इसी तरह फ्रेंड्स हम अगले नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।